आज हम आपको Reference Tab के Citation and Bibliography Block के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। Ms Word दुनिया का सबसे Powerful Word Processor है। यहाँ पर सब लोग अलग-अलग तरह से काम करते हैं, आर्टिकल लिखते हैं, रिपोर्ट तैयार करते हैं या बुक भी टाइप करते हैं। अगर आप खुद की बुक लिखते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप अलग-अलग राइटर के किताबों का उल्लेख करते हैं या उनकी किताबों से कोई आर्टिकल लेते हैं, कुछ कॉपी करते हैं, तो आपको वहां उसका स्रोत देना पड़ता है, यानी Citation देना पड़ता है। आपको बताना पड़ता है यह जो लाइन है, या जो पैराग्राफ है, या जो घटना है, या मैंने उस बुक से ली है। Ms Word में इसको लिखने के लिए एक अलग से ऑप्शन दिया गया है या Reference Tab के अंतर्गत दिया गया है, जिसको हम कहते हैं Citation and Bibliography. तो चलिए अब हम आपको Citation and Bibliography के ऑप्शन का उपयोग बता देते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Ms Word में Citation and Bibliography का यूज़ करने के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक आर्टिकल को कॉपी किया हुआ है अपनी वेबसाइट से, और अब मैं चाहता हूँ कि जो भी हमने आर्टिकल यहाँ से कॉपी किया है उस कॉपी के लास्ट में मैं एक Citation देना चाहता हूँ कि ये जो डॉक्यूमेंट है, ये जो पैराग्राफ है, ये मैंने उस वेबसाइट से लिया है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर Reference Tab पर जाना होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इंसर्ट Citation का। इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन दिखाई देगा ऐड न्यू सोर्स का। इस पर आपको क्लिक कर देना। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। हमने ये जो मैटर है वो बेसिकली एक वेबसाइट से लिया है, तो यहाँ पर हम अपनी वेबसाइट को सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं। जिस मैटर को आपने जहाँ से भी लिया है उस चीज़ को यहाँ पर सेलेक्ट करके उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। जैसे मान लीजिए अगर आपने किसी बुक से किसी मैटर को लिया है तो उसके आपको ऑथर का नाम यहाँ पर टाइप करना होगा, टाइटल टाइप करना होगा, ईयर टाइप करना होगा, सिटी टाइप करना होगा और पब्लिशर टाइप करना होगा। इसी तरीके से अगर आपने कोई बुक सेक्शन से डाटा लिया है तो आप उसे यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, आर्टिकल से लिया है तो आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने किसी रिपोर्ट का यूज़ किया है तो यहाँ पर आप रिपोर्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो बेसिकली हमने जो डेटा लिया है वेबसाइट से लिया है, तो इसलिए हम यहाँ पर वेबसाइट को सिलेक्ट करेंगे। वेबसाइट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ऑथर का नाम डालना है, तो यहाँ पर बेसिकली मैं अपना नाम डाल देता हूँ क्योंकि ये जो मैटर है वो मैंने अपनी वेबसाइट से लिया है। तो यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ पांडे विनोद। यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने नेम ऑफ वेब पेज है, तो यहाँ पर आपको वेब पेज का नाम देना होगा, यानी कि आपकी जो वेबसाइट है, जो मैटर आपने कॉपी किया है उसका वेब पेज नाम क्या है, तो वो आपको यहाँ पे डालना होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी वेब पेज का जो नाम है वो hidden tricks inside Windows 10 है, तो इसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, इसे यहाँ से कॉपी कर लेंगे और कॉपी करने के बाद हम यहाँ पर आकर के इसको पेस्ट कर दें। इसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपसे पूछ रहा है नेम ऑफ वेबसाइट, तो यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का पूरा यूआरएल डालना होगा। तो यूआरएल आपको कैसे मिलेगा, आप देखेंगे हमारा जो वेब पेज है वो यहाँ पर है और आपका जो यूआरएल होगा वो आपका ये पूरा का पूरा यूआरएल होगा। तो इसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी से इसको कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद यहाँ पर ला करके इसको पेस्ट कर देंगे। इसी तरीके से नीचे की तरफ आपको ईयर देना होगा कि ये कब लिखा गया था, तो यहाँ पर मान लीजिए हमने इसे दे दिया 2022। मंथ अगर आपको याद है तो डाल सकते हैं, डे अगर आपको याद है तो डाल सकते हैं, अदरवाइज आप इसे छोड़ भी सकते हैं। नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा यूआरएल, तो यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालना है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप देखेंगे यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिखाई दे रहा है, तो हम अपना यूआरएल यहाँ पर डाल देते हैं। तो हम चले जाते हैं वापस से अपने वेब पेज पर और हमारा जो यूआरएल है वो यहाँ से यहाँ तक का है, तो इसको पूरा हम सेलेक्ट करके यहाँ से इसको हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो टैग नेम है वो खुद से जनरेट हो जाएगा। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके बटन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर विनोद 2022 के नाम से यहाँ पर Citation हमारा इंसर्ट हो चुका है। इसी तरीके से अगर मान लीजिए ये वाला जो मैटर है, इस मैटर को मान लीजिए मैंने किसी बुक से इंसर्ट किया है, तो यहाँ पर मैं आपको एक और Citation लगा के दिखा देता हूँ। इसके लिए हम वापस से जाएंगे इंसर्ट Citation पर और यहाँ पर जाएंगे ऐड न्यू सोर्स पर। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम क्लिक करके बुक को सिलेक्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर बुक को सिलेक्ट किया और बुक को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम ऑथर का नाम डाल देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर ऑथर का नाम डाल दिया कुमार विनोद, और उसके बाद टाइटल में मान लीजिए हमने यहाँ पर डाल दिया excel Infotech, और उसके बाद ईयर के अंदर मान लीजिए हमने डाल दिया 2022 और सिटी में मान लीजिए हमने डाल दिया यहाँ पर न्यू दिल्ली। और उसके बाद पब्लिशर में आप कोई भी नाम डाल सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए हमने यहाँ पर दे दिया A B C P V T dot L T D यानी प्राइवेट लिमिटेड। और इसके बाद आप देखेंगे इसका भी टैग यहाँ पर जनरेट हो चुका है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसे ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। ओके बटन पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर भी विनोद 2022 यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। अब बेसिकली हमें यहाँ पर कैसे पता चलेगा कि कौन सा Citation कहाँ से लिया गया है। इसमें भी हमारा विनोद 2020 नजर आ रहा है और यहाँ पर भी हमारा विनोद 2020 नजर आ रहा है। अब हम ये चाहते हैं कि हमने जितने भी Citation इस पूरे मैटर में यूज़ किए हैं, यानी इस पूरे मैटर को बनाने में हमने जितने भी Citation का यहाँ पर यूज़ किया है, वो सारे के सारे Citation यहाँ पर इंसर्ट हो जाए पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ। उसके लिए हमें यूज़ करना होगा Bibliography का। यहाँ पर Bibliography पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तीन ऑप्शन में से आप यहाँ पे कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हमने पहला वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट किया और उस पर क्लिक कर दिया, तो आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पर Bibliography ओपन हो चुका है।
सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर excel infotech के नाम से हमने जो Citation इंसर्ट किया था बुक वाला, वो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है। उसके नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर हिडन टिप्स एंड ट्रिक्स के नाम से हमने इसको यूआरएल से कॉपी किया तो उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। इसके अलावा अगर आप इसका फॉर्मेट चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे स्टाइल का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करके आप यहाँ से कोई भी स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर इस वाले स्टाइल को सिलेक्ट किया और इस स्टाइल को सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है excel infotech बुक, यानी ये जो Citation लिया गया है वो एक बुक से लिया गया है। और उसके बाद आप देखेंगे हिडन टिप्स एंड ट्रिक्स, ये जो Citation लिया गया है ये बेसिकली हमारा ऑनलाइन लिया गया है। आप देख सकते हैं इसमें हमारा ऑनलाइन दिखाई दे रहा है और इसमें हमारा बुक दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप Citation और Bibliography का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा मैनेज सोर्स का। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमने जो भी Citation यहाँ पर क्रिएट किया हुआ है वो Citation आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इसमें से आप अपने Citation को सिलेक्ट करके यहाँ पर उसके अंदर एडिटिंग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने विनोद कुमार excel infotech को सिलेक्ट किया और यहाँ पर आप एडिट पे क्लिक करके इसके अंदर जो भी चेंजेस करना चाहें वो चेंजेस कर सकते हैं। अगर आप वॉल्यूम ऐड करना चाहें तो वॉल्यूम को भी आप यहाँ पे इजीली ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर हिडन टिप्स एंड ट्रिक्स को सेलेक्ट करेंगे तो आप उसके अंदर भी यहाँ पे एडिटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने न्यू का भी एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करके आप एक नया सोर्स क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने और भी ऑप्शन है। इसके अलावा अगर आप इस Citation को यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। अगर आप कॉपी करना चाहते हैं तो यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। अगर आप ब्राउजिंग करना चाहते हैं तो ब्राउज से जा करके आप अपने Citation को यहाँ पे ब्राउज भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप ms Word में Citation and Bibliography का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।